नमस्कार दोस्तों, मैं किस्साबाज़ वाला लेकर आया हूँ विश्वविख्यात लेखकों की कहानियों का गुच्छा। दोस्तों, अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, Subscribe और शेयर ज़रूर करें। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी।
कहानी का शीर्षक है Sabse Bada Dhani. इसे लिखा है yashpal jain ने। एक आदमी था, बहुत ही दीन और फटे हाल। चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। उसे हैरान देखकर किसी दूसरे आदमी ने पूछा, क्यों भाई, क्या बात है, इतने परेशान क्यों दिखाई दे रहे हो? वह बोला, बात यह है कि मैं बहुत ही गरीब हूँ, मेरे पास कुछ भी नहीं है। कुछ भी नहीं है? दूसरे ने अचरज से कहा, तुम सच नहीं बोल रहे हो। पहले की बेबसी और गहरी हो गई। बोला, मैं आपसे सच कहता हूँ, बिना बात किसको हैरान होना अच्छा लगता है। तो तुम एक काम करो, तुम्हारे पास दो कान हैं, एक कान काट कर मुझे दे दो, मैं तुम्हें एक हज़ार रुपया दे दूंगा। बोलो, तैयार हो? नहीं, मैं अपना कान नहीं दे सकता। अच्छा, तो अपनी दो आँखों में से एक आँख ही दे दो और यह लो पाँच हज़ार रुपये। जी नहीं, मैं आँख भी नहीं दे सकता। तो लाओ एक हाथ दे दो और यह लो दस हज़ार रुपये। जी नहीं, मैं यह भी नहीं दे सकता। इसके मानी यह हुए कि तुम्हारे पास दूने दो अर्थात दो हज़ार से ज़्यादा के कान हैं, पाँच दूने दस हज़ार से ज़्यादा की आँखें हैं और दस दूने बीस हज़ार से ज़्यादा के हाथ हैं। मैं और चीज़ों को छोड़े देता हूँ, सिर्फ कान, आँख और हाथ ही तुम्हारे दो, दस और बीस यानी बत्तीस हज़ार से ज़्यादा के हो गए। तो बताओ पूरा शरीर कितने का होगा? पहला चुप। दूसरे ने कहा, भैया तुम नहीं जानते कि तुम्हारे पास कितनी बड़ी दौलत है। जिसके पास अच्छी अच्छी बातें सुनने के लिए दो कान हो, अच्छी अच्छी चीज़ें देखने के लिए दो आँखें हों और अच्छे अच्छे काम करने के लिए दो हाथ हों, उससे बढ़कर धनी और कौन हो सकता है। धन्यवाद।